असानी भोपाल में दूसरी अंतरास्ट्रिय फिजियो एक्सिलेंस का आयूजन किया गया इस आयूजन में देश भर के करीब 30 जाने वाने स्पीकर्स ने शिर्कत की कारिकरम के शुरुवात विधायक रामिश्वर शर्मा ने की वही कारिकरम को कॉर्डिनेटर डॉक्टर जगपरीट सिंग ने बताया कि कॉन्फरेंस के दूसरे संसकरण में देश भर से करीब 500 स्टूडेंट्स के साथ फैकल्टी मेंबर्स शामिल हुए मान सरोवर ग्लोबल युनिवर्सिटी इसमें कारिकरम के दौरान 20 के करीब रिसर्च प्रेपर पढ़ेगा दो देवसिये कारिकरम के थीम फीजियो थेरपी सेक्टर में होने वाले एक्सिलेंस के बारे में चर्चा की गई आज 18.30 मार्च को हमें दो दिवसिये फिजियो थेरपी इंटरनेशनल कॉंफरेंस रखी है इस कॉंफरेंस के माध्यम से हमारे पास लगभग 400 से 500 स्टूडेंट्स और प्रफेशनल जुड़े हैं देश भाग से लगभग 40 साइंटिफिक सेशन्स हैं जिसमें की चार इंटरनेशनल और वाकी नैशनल सेशन्स हैं फिजियो थेरपी में नए-डवांस्मेंट नए टेखनीक और नए शोदों को लेके इस पर विचार दिमाश हो रहा है